Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 15 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें और कुछ भी आप पूछना चाहें, कोई भी आपका डाउट हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। किस राज्य ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन विधवा सहायता योजना शुरू की? ऑप्शंस आपके सामने हैं, बिहार, आसाम, पंजाब या राजस्थान। सही आंसर होगा option B. So Assam launched chief minister's COVID nineteen widows support scheme. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, कोविड नाइन्टीन के कारण आसाम में जिन भी महिलाओं ने अपने हस्बैंड को खोया है तो उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराने के लिए आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा, इन्होंने chief minister's COVID nineteen widows support scheme इसको लॉन्च किया है। इसके तहत जो भी इस तरह की महिलाएं हैं उनको 2.5 लाख यानी 2.5 लाख रुपए तक की फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराई जाएगी। हालांकि इसमें लिमिट रखी गई है, जिनकी एनुअल इनकम 5 लाख रुपए तक की है उन्हीं को इस तरह की सहायता प्रोवाइड कराई जाएगी। आपको जानना चाहिए आसाम के गवर्नर जगदीश मुखी हैं और यहाँ की कैपिटल है दिसपुर। फ्रेंड्स, अगर हम आसाम के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लें तो आपको जानना चाहिए आसाम को पहले प्रागज्योतिषा नाम से जाना जाता था और कामरूप नाम से भी इसको जाना जाता है। साथ ही आसाम को land of red river and blue hills इस नाम से भी जाना जाता है। ये आपके एसएससी में पूछा गया है, इसलिए आप इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। साथ ही आपको जानना चाहिए अब आसाम में 7 नेशनल पार्क हैं। कौन कौन से? काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि वन हॉर्न इंडियन राइनोस के लिए जाना जाता है, Manas national park, Dibru Saikhowa national park, Raimona national park, Rajiv Gandhi Orang national park, Nameri national park, Dehing Patkai national park और पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इनको आप याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी पूछ ली जाती है, बाकी के सब नेशनल पार्क हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए यहाँ पर कामाख्या टेम्पल भी है और ये किस हिल पर है? नीलाचल हिल पर है। इस तरह के क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कि कामाख्या टेम्पल किस हिल पर है। इस तरह से वैष्णो देवी टेम्पल का भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि वैष्णो देवी टेम्पल किस हिल पर है, तो वहाँ पर आंसर होगा त्रिकुटा हिल्स पर। राज्यसभा में कौन सदन के नेता होंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option B. So Piyush Goyal will be the leader of the house in Rajya Sabha.
जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए पीयूष गोयल जो कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल्स हैं, इनको राज्यसभा में लीडर ऑफ द हाउस जो है बनाया गया है। ये किसे रिप्लेस करेंगे? ये थावरचंद गहलोत को रिप्लेस करेंगे। अब तक थावरचंद गहलोत राज्यसभा में लीडर ऑफ द हाउस थे, क्योंकि थावरचंद गहलोत अब कर्नाटक के गवर्नर बना दिए गए हैं। लीडर ऑफ द हाउस मतलब कि जो गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उनके लीडर जो राज्यसभा में एमपी हो उनको बनाया जाता है लीडर ऑफ द हाउस. साथ ही आपको जानना चाहिए पीयूष गोयल 2010 से राज्यसभा के मेंबर हैं। आपको बता दें जो ये लीडर ऑफ द हाउस है, ये राज्यसभा में जो भी गवर्नमेंट का जो बिजनेस है, जो बिल्स वगैरह हैं और ओपोजिशन को साथ लाने का कार्य इन्हीं के द्वारा किया जाता है, जो लीडर ऑफ द हाउस होता है। लेकिन आपको ये भी जानना चाहिए कि भारत के संविधान में इस तरह का कोई भी पद या फिर इस तरह की कोई भी संज्ञा नहीं दी गई है कि लीडर ऑफ द हाउस रहेगा। ये तो राज्यसभा के जो रूल्स हैं उसके तहत बनाया जाता है। आपको जानना चाहिए इसी तरह से जिस तरह से लीडर ऑफ द हाउस होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जो सिटिंग गवर्नमेंट है, उसी तरह से जो अपोजिशन है उनके भी लीडर होते हैं। Leader of the opposition in Rajya Sabha ये है मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस पार्टी के हैं ये। टोक्यो जाने वाले भारतीय दल के लिए हिंदुस्तानी वे नामक आधिकारिक जयकार गीत की रचना किसने की? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option B. So A R Rahman composed the official cheer song titled Hindustani Way for Tokyo bound Indian contingent. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए जो भी भारत का जो पूरा दल जा रहा है टोक्यो ओलंपिक्स में शामिल होने के लिए, तो उनके लिए एक चीयर सॉन्ग यहाँ पर बनाया गया है। किसके द्वारा? ए आर रहमान के द्वारा, और इसको गाया है अनन्या बिरला जो कि यंग पॉप सिंगर हैं। तो इस जो सॉन्ग है इसका टाइटल है हिंदुस्तानी वे, और इसको किसने लॉन्च किया है? Union minister of youth affairs and sports. कौन है अब? अनुराग ठाकुर। पहले जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे ये थे किरण रिजिजू, लेकिन अब कौन है? अनुराग ठाकुर। ये आप ध्यान रखिएगा। अच्छा, इस मौके पर कौन कौन शामिल रहे ये आपको जानना चाहिए, क्योंकि इस तरह ये आ जाते हैं आपके हु इज़ हु वाली कैटेगरी में, कौन क्या है। तो देखिए minister of state for youth affairs and sports ये हैं निशीथ प्रमाणिक, जो कि यंगेस्ट मिनिस्टर हैं इस वाली कैबिनेट में। साथ ही आपको जानना चाहिए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं Narendra Batra. Sports authority of India के डायरेक्टर जनरल हैं संदीप प्रधान, और टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम इसके सीईओ हैं कमांडर राजगोपालन। साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो टोक्यो ओलंपिक्स के लिए भारतीय दल जा रहा है इसमें 228 लोग जा रहे हैं, जिनमें कि 119 एथलीट्स हैं। उत्तर पूर्वी आयुर्वेद और लोक चिकित्सा अनुसंधान संस्थान किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर होगा ऑप्शन डी।
North Eastern Institute of Ayurveda and Folk Medicine Research is located in Arunachal Pradesh. किस लिए क्वेश्चन लिया गया है ये भी जान लेते हैं। तो देखिए, union cabinet chaired by the prime minister Narendra Modi. Union cabinet की जो मीटिंग हुई है जिसको कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जिसकी अध्यक्षता की, तो इन्होंने क्या किया है, North Eastern Institute of Folk Medicine, तो इसका जो है नामकरण किया है, फिर से इसका नामकरण किया गया है North Eastern Institute of Ayurveda and Folk Medicine Research. तो अब इस नाम से ये जाना जाएगा। कहाँ पर है ये? ये है अरुणाचल प्रदेश के पासीघाट में। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा, पासीघाट कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। फ्रेंड्स, आपको जानना चाहिए अरुणाचल प्रदेश पूरी तरह से राज्य का दर्जा इसको मिला था 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि उन्नीस सौ बहत्तर तक किस भारतीय राज्य को North East Frontier Agency N E F A के नाम से जाना जाता था, तो उस दशा में आप सही आंसर करेंगे अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर हैं बी डी मिश्रा और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं पेमा खांडू। साथ ही कैपिटल ईटानगर है, आप सभी जानते हैं। अनुभवी भारतीय खिलाड़ी यशपाल शर्मा का हाल ही में निधन हो गया। वे किस खेल से जुड़े हुए थे? ऑप्शंस आपके सामने, हॉकी, क्रिकेट, बॉक्सिंग या फुटबॉल। सही आंसर होगा option B. So veteran Indian player Yashpal Sharma has recently passed away. He was associated with cricket. तो देखिए, काफ़ी जाने माने क्रिकेटर रहे हैं यशपाल शर्मा। आपने इनको कमेंट्री में भी देखा होगा, कई बार न्यूज़ चैनल में भी देखा होगा। तो इनका जो है हाल ही में निधन हो गया है। जो 1983 का क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था इंग्लैंड एंड वेल्स में, जिसमें भारतीय टीम ने जो है फाइनल जीता था वेस्ट इंडीज को हराकर, तो उस टीम के ये मेंबर थे। और आपको बता दें, इन्होंने सैंतीस टेस्ट खेले थे और बयालीस वनडे इंटरनेशनल्स खेले थे। और इनको क्राइसिस मैन फॉर इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। कमल बत्रा को किस बैंक ने हेड असेट्स नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D. So Bandhan Bank has appointed Kamal Batra as head assets. यानी कि जो भी एसेट्स वगैरह हैं, बैंक के जो भी एसेट्स हैं, जो भी संपत्तियां हैं, सिक्योरिटीज़ हैं, तो उन सभी को मैनेज करने के लिए जो है कमल बत्रा की अपॉइंटमेंट की गई है। किसके द्वारा? बंधन बैंक के द्वारा। आपको जानना चाहिए बंधन बैंक के सीईओ हैं चंद्रशेखर घोष, हेडक्वार्टर्स है कोलकाता और टैगलाइन है आपका भला सबकी भलाई। निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक ने नए ग्राहक जोड़ने से रोक दिया है या प्रतिबंध लगा दिया है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर होगा option C. So Mastercard has been barred by the Reserve Bank of India from acquiring new customers.
जानते हैं इस न्यूज़ के बारे में। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मास्टर कार्ड को कहा है कि आप अपनी जो डेबिट, क्रेडिट और प्रीपेड सर्विसेज हैं इसमें अब नए कस्टमर्स को इंक्लूड अभी नहीं करेंगे। कब से? 22 जुलाई से। क्यों किया गया है ऐसा? क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा हुआ है कि आपका जो पेमेंट सिस्टम का जो डेटा है उसको आपको स्टोर करना है, लेकिन मास्टर कार्ड ने जो है इसको वायलेट किया है, इस गाइडलाइन को वायलेट किया है। इसी वजह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मास्टर कार्ड को जो है इस तरह का प्रतिबंध अभी लगाया है। आपको जानना चाहिए मास्टर कार्ड के प्रेसिडेंट एंड सीईओ हैं माइकल मायबाख और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है अजय बंगा और हेडक्वार्टर्स है यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने सभी एटीएम में कैसेट स्वैप को लागू करने की समय सीमा कब तक बढ़ा दी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए और सही आंसर होगा option B. So the Reserve Bank of India has extended the timeline for implementation of cassette swap in all ATMs till March 31 2022। जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो cassette swap in all ATMs, ये जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ऑर्डर किया था, तो अब इसकी जो समय सीमा है जो बैंकों को ये जो फॉलो करना है ये 31 मार्च 2022 तक फॉलो करना है। आपको बता दें कि दो अप्रैल 2018 में एक कमेटी थी, committee on currency movement CCM, जिसको कि चेयर्ड किया था डी के मोहंती ने। तो इन्हों इस कमेटी ने जो है एडवाइस किया था कि बैंक्स में जो है लोकेबल कैसेट्स यूज़ होने चाहिए एटीएम्स के लिए। क्या चीज़ है? देखिए, आप जानते हैं कि जब एटीएम में जो मनी को रिफ़िल किया जाता है, जब उसको फिर फिर से जो एटीएम है उसमें पैसे डाले जाते हैं, तो उसमें मैन पावर की भी ज़रूरत होती है, जहाँ से भी आती है वो करेंसी करेंसी चेस्ट से जहाँ से भी आती है, फिर उसके बाद उसको अपने हाथ से मनी अंदर डाली जाती है। तो अब यहाँ पर आरबीआई ने कहा है कि इस तरह का सिस्टम होना चाहिए जिसमें बिल्कुल जो व्यक्ति के सामने, मतलब व्यक्ति को हाथ लगाने की उसमें कैश में ज़रूरत ना पड़े, ताकि जो कैश है वो सिक्योर रहे, उसकी सेफ्टी बनी रहे। तो आप ये समझ सकते हैं कैसेट्स, कैसेट्स मतलब कि आप एक तरह का एक बॉक्स समझ सकते हैं, तो उसमें जो है कैश रहेगा। अब ये जो बॉक्स है ये प्री लोडेड रहेगा जहाँ से भी आ रहा है, ठीक है। अब इसको केवल लाना है और एटीएम्स में जो है इसको इंसर्ट कर देना है। तो किसी भी तरह का इसमें पैसे डालने की ज़रूरत नहीं है, ये प्रीलोडेड आएगा जहाँ से भी आता है कैश, ठीक है। और इसको जो है एटीएम के अंदर स्वैप कर देना है, इसको एटीएम के अंदर इंसर्ट कर देना है और जो खाली वाला कैसेट है उसको बाहर निकाल देना है। तो यह इस तरह से क्या होगा, अब जो है इसको जो कैश है उसको अंदर अपने हाथों से डालने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये बैंकिंग के जो Current Affairs हैं वो एक साथ हमने रख दिए थे, क्योंकि एक एस्पिरेंट्स ने हमसे कहा था कि जो बैंकिंग रिलेटेड Current Affairs हैं उनको एक साथ ही बताया कीजिए। तो इसी वजह से अब अब से जो है जो भी बैंकिंग के Current Affairs होंगे उनको एक साथ आपके लिए लाए जाएंगे।
फिलहाल ये क्वेश्चन देखते हैं। किस देश ने 679 मेगावाट लोअर अरुण जलविद्युत परियोजना विकसित करने के लिए भारत के साथ 1.3 बिलियन अमेरिकी डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So Nepal has signed USD 1.3 billion deal with India to develop 679 megawatt lower Arun hydro power project. तो देखिए 679 मेगावाट का lower Arun hydro power project ये नेपाल में कौन बनाएगा? सतलुज जल विद्युत निगम SJVN। और नेपाल ने कितने रुपए की डील की है यहाँ पर? 1.3 बिलियन यूएस डॉलर की डील की है इसके साथ। आपको जानना चाहिए जो SJVN है इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं नंदलाल शर्मा। और नेपाल के बारे में अगर हम जानकारी लें तो कैपिटल काठमांडू है, करेंसी नेपालीज रूपी है, प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी। और हाल ही में हमने पढ़ा है कि शेर बहादुर देउबा ये जो है नेपाल के अब नए प्राइम मिनिस्टर होंगे। विश्व युवा कौशल दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So world youth skills day is celebrated on July 15। तो 15 जुलाई को मनाया जाता है वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे और इस साल 2021 में इसका थीम रहेगा reimagining youth skills post pandemic. Bharat और किस देश ने कोकिंग कोल, जिसका उपयोग स्टील बनाने के लिए किया जाता है, के संबंध में सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं रशिया, फ्रांस, स्वीडन या डेनमार्क। तो सही आंसर होगा option A. So India and Russia signed an MOU on cooperation regarding coking coal which is used for steel making. तो स्टील बनाने के लिए कोकिंग कोल का यूज़ किया जाता है और इसी क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत सरकार और रशिया ने एक एमओयू को साइन किया है और उसको यूनियन कैबिनेट द्वारा अप्रूव भी कर दिया गया है। साथ ही यूनियन कैबिनेट ने भारत और डेनमार्क के बीच हेल्थ एंड मेडिसिन में सहयोग के लिए भी एमओयू को अप्रूव कर दिया है। तो दोनों याद रखिएगा, डेनमार्क के साथ किया है हेल्थ एंड मेडिसिन और रशिया के साथ किया है कोकिंग कोल के लिए। एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड भारत के सबसे बड़े सौर ऊर्जा पार्क का निर्माण किस स्थान पर करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So NTPC renewable energy limited will construct India's largest solar power park at Rann of Kutch. अब फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ये इमेज इसलिए लगाई है रन ऑफ कच्छ की क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इंडियन वाइल्ड ऐश ये कहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं रन ऑफ कच्छ में, लिटिल रन ऑफ कच्छ में। तो इसलिए आप याद रखिएगा इंडियन वाइल्ड ऐश कहाँ पाए जाते हैं, रन ऑफ कच्छ में।
इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने आपको बताया है, ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। अच्छा, अब बात करते हैं इस क्वेश्चन की। तो एनटीपीसी जो इसकी सब्सिडरी फर्म है एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी, इसके थ्रू इंडिया का लार्जेस्ट सोलर पार्क जो कि सेवन जो कि 4.75 गीगावाट का होगा, इसको बनाएगा गुजरात के रन ऑफ कच्छ में। साथ ही आपको जानना चाहिए एनटीपीसी के सीएमडी यानी चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर ये हैं गुरदीप सिंह, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में स्थित है। और फ्रेंड्स ये भी आपको जानना चाहिए जो कि भारत के जो बड़े बड़े सोलर पावर प्लांट हैं उनमें से शामिल है। तो एक तो रेवा आप याद रखिएगा मध्य प्रदेश, एक याद रखिएगा बादला, ये है राजस्थान में। कमूथी भी आप याद रखिएगा तमिलनाडु में है। नाम से पूछ लिया जाता है कि कहाँ पर है, रेवा कहाँ पर है, ठीक है, कमूथी कहाँ पर है, इस तरह से। वयोवृद्ध यक्षगान कलाकार संपांजे शीनप्पा राय का हाल ही में निधन हो गया है। आपको बताना है यक्षगान किस राज्य का नृत्य है। ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर होगा ऑप्शन बी। तो देखिए, veteran Yakshagana artist Sampaje Sinappa Rai passed away recently. Yakshagana Yakshagana is a dance form belonging to Karnataka. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए ये कलाकार रहे हैं, यक्षगान के कलाकार रहे हैं संपाजे सिनप्पा राय, इनका हाल ही में निधन हो गया है। आपको जानना चाहिए जो यक्षगान है ये कर्नाटक से रिलेटेड एक डांस फॉर्म है। डांस फॉर्म क्या है, इसमें कई सारी चीज़ें हैं, म्यूज़िक है, डांस है और भी तरह की कई सारी एक्टिविटीज़ में परफॉर्म की जाती हैं। तो यक्षगान ही संबंधित है कर्नाटक से, ये आपके आर्ट एंड कल्चर का हिस्सा है। हेनरिएटा फोर ने कार्यकारी निदेशक के रूप में किस एजेंसी से इस्तीफा दिया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So Henrietta Fore resigned from UNICEF as executive director. तो यूनिसेफ यानी यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड, इसकी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं हेनरिएटा फोर। तो इन्होंने जो है हेल्थ इश्यूज के कारण इस पद से रिजाइन करने का फैसला किया है। आपको बता दें ये इस पद पर 1 जनवरी 2018 से काबिज हैं। यूनिसेफ की अगर हम बात करें तो आप जानते हैं हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है और इसकी जो स्थापना है ये 11 दिसंबर 1946 में हुई थी। भारतीय नौसेना को दसवां पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान पी एट आई किस रक्षा कंपनी से प्राप्त हुआ? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ऑप्शन ए। रक्षा कंपनी मतलब कि जो रक्षा से जुड़े जो इक्विपमेंट्स होते हैं, ठीक है, एयरक्राफ्ट्स होते हैं, ये सभी बनाती हैं, इस तरह की कंपनी से प्राप्त हुआ। तो आंसर होगा Boeing, B O E I N G. थोड़ा स्पेलिंग में यहाँ पर आप करेक्शन कर लेना, B O E I N G, Boeing से प्राप्त हुआ है। So Indian Navy received the tenth anti submarine warfare aircraft P eight I from Boeing. जानते हैं इसके बारे में तो बोइंग आप जानते हैं कि अमेरिकन एक एरोस्पेस कंपनी है, तो इसने इंडियन नेवी को tenth anti submarine warfare aircraft P eight I जो है सौंप दिया है। आपको बता दें साल 2009 में भारत सरकार ने जो है एट पी एट आई एयरक्राफ्ट की डील की थी इसके साथ, और उसके बाद 2016 में चार और यहाँ पर ऐड कर दिए गए थे। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. In banking what does the F C C B stand for? Answer is foreign currency convertible bond. What is the capital and currency of Mexico? Answer is Mexico City and currency is Mexican peso. Where is the Tribhuvan International Airport located? Answer is Kathmandu, Nepal. Which e-commerce company has eliminated single-use plastic packaging from use at its fulfillment centers in the country? Answer is Flipkart. The Kesariya Buddha Stupa, regarded as the world's largest Buddhist stupa, is in which Indian state? Answer is Bihar. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए हैं पांचों क्वेश्चंस के, कई एस्पिरेंट्स ने एक क्वेश्चन का आंसर भी दिया है, तो वो भी काफ़ी अच्छा है। इस तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। अब देख लेते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। TASS या ताश आप इसको कह सकते हैं, is the news agency of which country? What is the capital and currency of Canada? Who is the secretary general of Rajya Sabha? Who is the leader of the house in Lok Sabha? Who is the leader of the opposition in Lok Sabha? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताने हैं। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताया करें। साथ ही गाइस current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें। अपने जो दोस्त हैं या फेलो एस्पिरेंट्स हैं किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ भी शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आज का हमारा ये करंट अफेयर सेशन आपको कैसा लगा। Thank you guys.